दतिया के सेवड़ा में बीती बुदवार की रात एक होटल में अदाधुन फाइरिंग करने वाले दो बदमाशों को पुलिस ने गिरफतार करने में सफलता हसिल कर लिया गटना को अंजाम देते हैं में बदमाश सीची टीवी कैमरे में क्याध हो गए थी जिसकी मदद से पुलिस ने आज दो बदमाशों को पकड़ दिया है दतिया के सेवड़ा तहसील में बुद्दबार की देर रात बस अश्टेंड के पास एक होटल में खाना खा रहे कुछ लोगों पर हत्यारबंद लोगों ने अंधादुन फाइरिंग शुरू कर दी थी अचानक हुई इस फाइरिंग से आसपास के लोगों में भगदल मच गई थी वही कुछ लोग गोली के छर्रे लगने से घायल भी हो गई थी जिनका अभी भी इलाज चल रहा है फारिंग करने के बाद बदमाश महां से भाग निकले थे हाला कि घटना को अंजाम देते हुए बदमाशों की तस्वीरे बहाँ पर लगे एक सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई थी जिनकी मदद से पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही थी आज पुलिस ने उन में से दो बदमाशों राम किशोर और जगरू बगेल को गिरबतार कर लिया है दौनों आरोपियों से पुलिस पूछताच कर रही है नियूज बंदेल खंट के लिए दतिया से रभी राइकवार की रिपोर्ट